हेलो एवरीवन, तो फ्रेंड्स आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ जो कि ज़्यादा बहुत ज़्यादा कमेंट आते थे उसके बारे में कि कमेंट में लोग पूछते थे कि मैडम आप कितना पैसा लेते हो जो कोई भी ड्रेस सिल के किसी कस्टमर को देते हो। तो उसी टॉपिक पर आज हम बात करेंगे कि मैं कितना लेती हूँ। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप एक बात समझ लें कि हर जगह का कोई भी सिटी हो या फिर उस सिटी में कोई भी इलाका हो ना, उसका प्राइस अलग अलग होता है। सिटी के हिसाब से प्राइस होता है, कोई हाई एरिया होता है तो उसके हाई प्राइस होते हैं, कोई लो एरिया होता है तो उसके कम प्राइस होते हैं। तो इस तरीके से होते हैं। पर फिर भी मैं आपको अपना प्राइस बता दूंगी कि मैं कितना ले रही हूँ किसी भी चीज़ का। तो मैंने लिस्ट बना के रखी हुई है, वैसे इसी लिस्ट के हिसाब से मैं लेती हूँ। और ये ना टाइम से बदलते रहता है प्राइस किसी भी चीज़ का। ऐसा नहीं कि आज हमारा ये प्राइस है तो कुछ एक साल बाद या छः महीने बाद यही प्राइस रहेगा, बदलते रहते हैं प्राइस भी। तो मैं अपना प्राइस आपको बताती हूँ कि मैं किस हिसाब से लेती हूँ प्राइस। तो फ्रेंड्स जो सिंपल सूट होते हैं ना, सिंपल सूट में क्या हो गया, सिंपल कुर्ता हो गया, सिंपल सलवार हो गया, सिंपल कुर्ता हो गया, पैंट हो गई, फिर उस कुर्ती के साथ प्लाजो हो गया। तो इन सब के ना मैं चार सौ रुपये ही लेती हूँ। अब इसमें कोई अलग से डिज़ाइनिंग वगैरह करवाता है तो उसके हिसाब से मैं पैसे लेती हूँ। जैसे किसी ने लेस ऐड करवाई या किसी ने लटकन ऐड करवाई तो मैं मार्केट से लेने जाती हूँ लेस, और जैसे कि अगर मेरा दो सौ रुपये का लेस आया है तो मैं उसको तीन सौ रुपये बताती हूँ, तीन सौ या साढ़े तीन सौ रुपये इस तरीके से बताती हूँ, डेढ़ सौ रुपये और एक्स्ट्रा करके। क्योंकि देखिए हम मार्केट में लेने जाते हैं, हमारा समय लगता है, आने जाने का हमारा पैसा भी लगता है, किराया भी लगता है, इसीलिए हम इस तरीके से ऐड करते हैं ज़्यादा, सौ रुपये या फिर डेढ़ सौ रुपये, ठीक है। ऐसा नहीं कि मैं अपनी तरफ से ही उसमें कर रही हूँ, क्योंकि हमारा टाइम लग रहा है उसमें आने जाने में, हमें ढूंढना पड़ रहा है वो चीज़, तो इसलिए अगर वो आपको ला के देते हैं तो तो कोई बात नहीं, आप सिर्फ इतना ही पैसा लें जो आपकी उसमें मेहनत आई है लेस को लगाने में या जो भी वो डिज़ाइन बनवा रहे हैं, लटकन लटकन लगा रहे हैं, उसका ही पैसा लोगे। अदरवाइज़ अगर कोई मंगाता है तो जैसे मैंने आपको बताया उस तरीके से। अब कोई मुझसे बोलता है कि मैडम हमें ना सिर्फ कुर्ता सिलवाना है या फिर सिर्फ सलवार सिलवानी है, कोई कुर्ता सिलवाता है ना तो मैं सिंपल सूट के लेती हूँ चार सौ रुपये, पर अगर कोई सिर्फ कुर्ता सिलवाएगा तो मैं ढाई सौ रुपये लूँगी, और अगर कोई सिर्फ सलवार सिलवा रहा है ना तो मैं उसके दो सौ रुपये लूँगी। इस तरीके से लेना होता है। सलवार थोड़ी इजी होती है, पैंट या प्लाजो ये भी इजी होते हैं, कुर्ती में हमारा ज़्यादा टाइम लगता है तो इसलिए मैं थोड़ा ज़्यादा करके बताती हूँ उनको। खजूरी पटियाला हो गई, उसके मैं साढ़े तीन सौ रुपये लेती हूँ। धोती सलवार के भी साढ़े तीन सौ रुपये लेती हूँ। Half inner suit, half inner suit का हो गया मतलब मतलब आपका जो पूरा कुर्ता है, सूट और पैंट हो गया, ठीक है। अब कोई बोल रहा है कि हमें सिर्फ ना कुर्ते में ही अस्तर डलवाना है और नीचे नहीं डलवाना है, मतलब पैंट में नहीं डलवाना है, तो उसके मैं साढ़े पाँच सौ रुपये तो जो वो सिलवा रहे हैं, क्योंकि मुझे अस्तर लगाना है, डबल मेहनत करनी है, तो साढ़े पाँच सौ रुपये हो गया। और अगर वो बोल रहे हैं कि नहीं अस्तर हम नहीं दे रहे हैं, आपको खुद लगाना है, तो उसमें डेढ़ सौ रुपये मैं और ऐड करती हूँ, तो वो पूरा टोटल हो जाता है पाँच सौ रुपये और डेढ़ सौ रुपये साढ़े छः सौ रुपये हो जाते हैं। इस तरीके से लेती हूँ।
फिर इनर कुर्ती, खाली जो इनर कुर्ती होती है ना, सिर्फ कुर्ता कुर्ता ही सिलवाना है और अस्तर वाला उसको सिलवाना है, तो उसमें क्या होता है कि अस्तर तो वो तो मेरी मेहनत है, वैसे तो ढाई सौ रुपये लेती हूँ, पर अस्तर भी लगाना है तो उसमें मेहनत, तो साढ़े तीन सौ रुपये। और अस्तर भी मेरा है तो सौ रुपये उसमें और ऐड कर देती हूँ, मतलब साढ़े तीन सौ ये और सौ रुपये और, साढ़े चार सौ रुपये का मैं लेती हूँ खाली कुर्ते कुर्ते का। फुल इनर सूट मतलब कुर्ते में भी कुर्ते में भी अस्तर और नीचे पैंट या सलवार या प्लाजो जो भी उसमें भी अस्तर, ठीक है। तो सात सौ रुपये तो इसका हो गया मेरा, जो अस्तर का मैं सिलाई कर रही हूँ, पूरा सूट में जो अस्तर लगा रही हूँ उसकी मेहनत का हो गया सात सौ रुपये। दो सौ रुपये और प्लस करती हूँ जो कि अस्तर मेरे को ला के लगाना पड़ेगा उसमें, तो टोटल हो गया नौ सौ रुपये, तो नौ सौ रुपये लेती हूँ। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं हम शरारा की, शरारा प्लाजो या फिर गरारा हो गया इनकी, तो इनके मैं लेती हूँ, अगर सिर्फ यही कोई सिलवा रहा है ना तो इनके लेती हूँ मैं साढ़े चार सौ रुपये, खाली गरारा और शरारा इनकी बात कर रही हूँ। कोई अस्तर डलवाता है तो साढ़े चार सौ में डेढ़ सौ और ऐड कर दो तो टोटल, अगर कोई लाइनिंग डलवाना चाहता है तो डेढ़ सौ रुपये और ऐड करती हूँ जो कि हो जाता है छः सौ रुपये, तो इस तरीके से लेती हूँ। और अगर कोई लाइनिंग नहीं डलवाता तो सिर्फ साढ़े चार सौ रुपये ही लेती हूँ मैं। अब आता है लहंगे की, जो लहंगा होता है ना, जैसे कि बने हुए लहंगे होते हैं और हमें सिर्फ फिटिंग करनी रहती है जो भी सिलवाता है उसके नाप से, और उसमें अगर लटकन कोई ऐड करवा रहा है, कोई नाड़ा डलवा रहा है तो उनके अलग से पैसे लेती हूँ। तो जैसे अगर कोई फिटिंग के लिए आया है ना किसी का, लहंगे की फिटिंग का मैं लेती हूँ साढ़े सात सौ रुपये विद उसमें लटकन लगाने के लिए, और नाड़ा भी हमें डालना रहता है तो साढ़े सात सौ रुपये सिर्फ फिटिंग के। अब आते हैं हम गाउन पे, कोई अम्ब्रेला गाउन बनवाता है, कोई कली वाला बनवाता है, तो उसके मैं हज़ार रुपये लेती हूँ। और अगर वो कुछ और डिज़ाइनिंग ऐड करवा रहा है उसमें कोई ऐसा इजी सा डिज़ाइन है, चलिए सौ रुपये हमने बढ़ा दिया, कोई ज़्यादा ही हैवी मुश्किल सा डिज़ाइन बनवा रहे हैं तो डेढ़ सौ से दो सौ रुपये हम बढ़ाते हैं। कोई लेस ऐड करवा रहा है तो उसके अलग से पैसा, जैसे कि मैंने आपको बताया जितने का आया उसमें सौ रुपये और ऐड करना रहता है। तो इस तरीके से प्राइस बढ़ता जाता है। वैसे सिंपल कोई सिलवाता है तो सिर्फ हज़ार रुपये, कुछ भी अगर उसमें ऐड करवाते हैं ना तो हम पैसे फिर उसमें बढ़ाते जाते हैं, जिस हिसाब से वो उसका उसमें सामान लग रहा है या हमारा मेहनत डिज़ाइनिंग में लग रहा है तो उसके हिसाब से वो बढ़ता है। अब आते हैं ब्लाउज़ पे। तो फ्रेंड्स अगर कोई सिंपल ब्लाउज़ बनवाता है ना, सिंपल बिल्कुल, उसमें हमने कोई ऐड नहीं करना, कुछ डिज़ाइनिंग नहीं बनाना है, तो उसके चार सौ रुपये चार्ज करती हूँ। अगर कोई डिज़ाइनिंग बनवा रहा है तो वही सौ से डेढ़ सौ, दो सौ तक पे जाता है वो डिज़ाइन। कोई लटकन भी लगवा रहा है तो वही जैसा कि मैंने आपको बोला, हैंडमेड लटकन है तो भी उसकी मेहनत लगती है, तो भी उसी हिसाब से सौ डेढ़ सौ रुपये आप बताओ। और अगर आप मार्केट से लेके लगा रहे हैं तो उसी हिसाब से बताएं जैसे मैंने आपको बताया, तो ऐसे हम करते हैं। अगर कोई ब्राइडल ब्लाउज़ बनवा रहा है ना, तो ब्राइडल ब्लाउज़ में अगर तो वो कुछ नहीं लगवा रहा है तो मैं आठ सौ रुपये नौ सौ रुपये इस हिसाब से लेती हूँ, क्योंकि वो जो ब्राइडल ब्लाउज़ होता है ना काफ़ी हैवी होता है, कोई मोतियों वाला होता है, कढ़ाइयों वाला होता है, और उसमें सीलने में भी मुश्किल आती है और मेहनत लगती है हमारी, और हमें फिनिशिंग से सील के देना होता है। तो नौ आठ सौ नौ सौ रुपये इस तरीके से बताती हूँ। उसके बाद जो भी उसमें डिज़ाइनिंग ऐड करना होता है या फिर कोई लटकन ऐड करवाता है, अभी हमें अच्छी हैवी वाली लटकन चाहिए, तो उसके हिसाब से मैं उसमें ऐड करके उनको बता देती हूँ। तो इस हिसाब से है।
और ये जो ब्लाउज़ बता रही हूँ मैं, ये पैड वाले ब्लाउज़ होते हैं, इसमें हमने पैड भी लगाना होता है अपनी तरफ से। और उसी तरीके से फ्रेंड्स जो कैन कैन वाला लहंगा होता है तो उसमें भी इसी तरीके से होता है, आपकी मेहनत होती है। जो भी लहंगा का प्राइस मैंने आपको बताया, अगर कोई लहंगा सिलवा रहा है, सिर्फ लहंगा सिलवा रहा है, तो उसके भी हज़ार से बारह सौ रुपये इस तरीके से चार्ज करती हूँ। और अगर वो बोलता है कि मुझे इसमें कैन कैन भी लगवाना है तो कैन कैन का प्राइस अलग से उनको बताना होता है। अगर वो ला के देते हैं तो ठीक है, नहीं तो अगर आप अपना लगा रहे हैं तो उस हिसाब से मार्केट से लेके आइए और उसमें सौ सौ डेढ़ सौ रुपये अपना और एक्स्ट्रा चार्ज करके उनको बताइए। तो फ्रेंड्स ये मैंने बताया आपको, वैसे तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारे डिज़ाइन आ गए हैं जिनके अलग अलग प्राइस होते हैं। और फिर भी मैंने आपको बोला है कि आप जिस भी सिटी में या एरिया में रहते हैं, अगर आप स्टिच करते हैं, आप घर में ही स्टिच कर रहे हैं, तो आप ना एक बार पता कर लें कि जो आपके एरिया है उसमें क्या प्राइस चल रहा है, टेलर क्या प्राइस ले रहे हैं। और अगर आपको अपनी सिलाई पे कॉन्फिडेंस है तो जितना टेलर ले रहे हैं ना उतना ही लें। अगर आपको ऐसा लगता है कि मेरा बहुत अच्छा सिलाई है और मैं बहुत अच्छा मतलब सील के देती हूँ, और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं मैं तो अभी थोड़ा शुरुआत ही किया और ज़्यादा अच्छी फिनिशिंग नहीं है मेरे, फिर भी लोग आपसे सिलवा रहे हैं, तो आप अगर सौ पचास रुपये थोड़ा कम भी ले लेंगे तो लोग आपसे सिलवाएंगे कि अरे प्राइस कम है इनका, तो चलिए इनसे सिलवाते हैं। वरना मैं आपको यही बोलूँगी कि अगर आप सीलना चाह रहे हो ना तो पहले आप अच्छे से सीख लें, अच्छे से प्रैक्टिस कर लें, उसी के बाद जो है आप सील के दें और अपना ना हंड्रेड परसेंट दें। कोई भी चीज़ आप बनाते हो ना तो उसमें हंड्रेड परसेंट दें। तो फ्रेंड्स यही वीडियो था, काफ़ी कमेंट आ रहे थे इस टॉपिक पे कि मैडम आप अपना प्राइस बताएं जो आप प्राइस ले रहे हैं। और ऐसा नहीं है कि यही प्राइस रहता है, कपड़े के हिसाब से भी होता है। कई बार कॉटन के होते हैं तो हम थोड़ा सा कम चार्ज करते हैं, थोड़ा शिफॉन टाइप में या जॉर्जेट टाइप में होता है तो उसके थोड़े ज़्यादा चार्ज करते हैं क्योंकि वो बनाने में भी मुश्किल होते हैं, तो इस हिसाब से भी होता है। तो आप अपने एरिया में भी पता कीजिए क्या रेट चल रहा है और उसके हिसाब से आप उनसे प्राइस ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक का बटन जरूर दबाएं और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.